आइए उससे पहले देखते हैं रिपोर्ट।
भारतीय अर्थव्यवस्था मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है। यही वजह है कि विश्व बैंक और आईएमएफ के बाद मूडीज, Goldman Sachs और एशियाई डेवलपमेंट बैंक ने भी भारत की अर्थव्यवस्था पर भरोसा जताया है। वैश्विक ब्रोकरेज फर्म Goldman Sachs ने कहा है कि भारत 2030 तक सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्थाओं में से एक बनने की ओर अग्रसर है। रिपोर्ट के मुताबिक मजबूत जीडीपी वृद्धि और पॉजिटिव इन्वेस्टर सेंटिमेंट से भारत 2030 तक दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्थाओं में से एक होगा। रिपोर्ट में कहा गया है कि पिछले कुछ वर्षों में देश की आय में स्थिरता आनी शुरू हो गई है और वैश्विक चुनौतियों के बावजूद भारतीय अर्थव्यवस्था मजबूत बनी हुई है। वैश्विक ब्रोकरेज फर्म के अनुसार पिछले पाँच वर्षों में निफ्टी की कुल आय वृद्धि और मार्केट कैप दोनों ने 18 फीसद कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट यानी सीएजीआर हासिल किया है। वहीं एशियाई विकास बैंक ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के विकास पूर्वानुमान को सात फीसद पर बरकरार रखा है। एडीबी ने कहा है कि आने वाली तिमाहियों में बेहतर कृषि उत्पादन और अधिक सरकारी खर्च के कारण अर्थव्यवस्था में तेजी आने की उम्मीद है। सितंबर के एशियाई डेवलपमेंट आउटलुक के मुताबिक चालू वित्त वर्ष में निर्यात पहले के अनुमान से ज्यादा होगा। एशियाई डेवलपमेंट आउटलुक में वित्त वर्ष 2024 में भारत की जीडीपी वृद्धि सात फीसद और वित्त वर्ष 2025 में सात दशमलव दो फीसद रहने की उम्मीद जताई गई है। एडीबी ने कहा कि भारत की विकास संभावनाएं मजबूत बनी हुई हैं। इससे पहले मूडीज ने भारत के जीडीपी ग्रोथ अनुमान को रिवाइज कर सात दशमलव एक प्रतिशत कर दिया। इससे पहले रेटिंग एजेंसी ने छह दशमलव आठ फीसद का पूर्वानुमान जाहिर किया था। Bureau report, DD news.
तो देखा आपने कैसे जो रेटिंग एजेंसियाँ हैं उन्हें अपने अनुमान में सुधार करना पड़ रहा है और इसकी वजह है तेजी से उभरती हुई भारतीय व्यवस्था जो कि लगातार मजबूत होती हुई नजर आ रही है। इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ जुड़े हैं अश्विनी महाजन जी, प्रख्यात अर्थशास्त्री हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका अश्विनी जी।